तो चले फ्रेंड, फिर आज की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने लिया है मीडियम साइज़ की एक कटोरी खड़े मसूर, आप देख सकते हो। अब मसूर को हम ना दो तीन पानी से अच्छे से धो लेते हैं। मसूर को मैंने बड़े वाले बर्तन में ले लिया है। अब उसमें हम थोड़ा पानी डाल देते हैं और अच्छे से इसको धो के ले लेते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने अच्छे से मसूर दो तीन पानी से धो लिया है, आप देख सकते हो, बहुत ही मस्त। तो अब इसको हम कुकर में उबालने के लिए डाल देते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है कुकर, कुकर में हम ये खड़ा मसूर डाल देते हैं। अब डालेंगे पानी। जहाँ एक कटोरी हमने मसूर लिया है उसके लिए हम तीन साढ़े तीन कटोरी पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है। अब इसमें हम डाल देते आधा चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में स्वाद के अनुसार नमक। तो इसमें ना आप थोड़े से हम कुछ खड़े मसाले डाल देते, जिसमें हम डालेंगे दो तेज पत्ते, साथ में एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और दो तीन बस इसमें हमें लौंग डालनी है, बाकी कुछ नहीं डालना इसमें, खड़े मसाले इतने ही डालेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा वाला चम्मच घी। आप चाहो तो इसमें ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हो दाल उबालते समय, लेकिन हमें ये दाल बहुत टेस्टी मस्त बनानी है, तो यहाँ पे मैंने ये घी का ही इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पे मैंने बड़ा एक चम्मच घी डाला है। अब इसमें ना हम लगा देते हैं ढक्कन, और ढक्कन लगाने के बाद कुकर की हम अच्छे से तीन सीटियाँ निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुकर की तीन सीटियाँ निकाल ली है। तो आप देख सकते हो तीन सीटी के बाद हमारी दाल किस तरह से पकी है, हम एक बार चेक कर लेते हैं। पूरा प्रेशर निकालना है कुकर का, फिर धीरे से चेक करना है। तो आप देख सकते हो किस तरह से यहाँ पे ये दाल हमारी पक चुकी है। बहुत मस्त यहाँ पे ये दाल हमारी पक चुकी है। बहुत ज़्यादा भी हमें नहीं पकानी थी, जितनी पकी है ऐसी ही हमें यहाँ पे ये दाल पका कर ले लेनी है। अब क्या करना है, हमें आलू का मैशर लेना है और मैशर से ना अच्छे से दाल को एक बार मैश कर लेते हैं। तो देखें यहाँ पे ना मैंने आलू के मैशर से दाल को अच्छे से मैश कर लिया है। तो दाल मैश करने के बाद आप देख सकते हो किस तरह से बनकर तैयार हो चुकी है। ना ज़्यादा गाढ़ी है ना ज़्यादा पतली है, बिल्कुल ऐसी हमें यहाँ पे दाल चाहिए। तो चलिए अब अगली प्रोसेस कर लेते हैं। तो गैस के ऊपर मैंने पैन चढ़ा दिया है। पैन में सबसे पहले डाल देते हैं ऑयल। यहाँ पे हम दो चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल के साथ ही में हम एक इंच बटर डाल देंगे। ऑयल और बटर अच्छे से गर्म करके ले लेते हैं। अब इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच जीरा। जीरे के साथ ही में डाल देंगे अदरक लहसुन की पेस्ट। यहाँ पे मैंने बड़ा एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट ली है, दरदरी सी पिसी हुई। साथ में दो तीन हरी मिर्च ली है जिसको बहुत छोटा छोटा कट कर लिया है। इन सब चीज़ों को हल्का एक मिनट फ्राई करना है। तो अभी इसमें हम डाल देंगे प्याज। यहाँ पे ना मीडियम साइज़ के मैंने तीन प्याज लिए हैं जिसको मैंने मिक्सी में घुमा कर ले लिया है। और ना प्याज को बहुत ज़्यादा फाइन पिसा नहीं है, हल्का दरदरा सापन प्याज में रखा है। तो अब प्याज को हम अच्छे से चार पाँच मिनट भूनेंगे लो टू मीडियम गैस के ऊपर। तो यहाँ पे प्याज हमारा अच्छे से भून चुका है, आप देख सकते हो। अब इसमें डाल देते हैं पाउडर मसाले। तो पाउडर मसाले में मैंने दो चम्मच रेड चिली पाउडर डाली है, एक चम्मच धना पाउडर डाली है, स्वाद के अनुसार नमक डाला है। और ना आप लाल मिर्च का पाउडर आपके हिसाब से ऐड कर सकते हो, कम ज़्यादा आपको तीखा कितना बनाना है। और यहाँ पे ये मैंने कुछ उसमें तीखी वाली रहती है ना लाल मिर्च, वो डाली है। और कुछ जैसे कलर आता है तो वो वाली एक चम्मच कलर वाली और एक चम्मच तीखी वाली डाली है। और अब मैंने इसमें डाल दिए हैं तीन टमाटर की पेस्ट। छोटे छोटे मीडियम तीन टमाटर थे जिसको मिक्सी में मैंने अच्छे से फाइन पेस्ट करके घुमा कर ले लिया था। तो टमाटर की पेस्ट भी हम अच्छे से तीन चार मिनट भून लेंगे जब तक कि हमारे मसालों मसालों से सेपरेट ऑयल हो नहीं जाता तब तक। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ना हमारी टमाटर की पेस्ट भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, उसमें से ऑयल सेपरेट होने लगा है, आप देख सकते हो। अब जो हमने दाल को उबाल कर और अच्छे से मैश करके रखी थी वो वाली दाल इसमें डाल देते हैं और अच्छे से आप दाल को मिक्स करेंगे। गाढ़ी पतली कैसे चाहिए आपके हिसाब से आप यहाँ पानी भी ऐड कर सकते हो। हमें तो इतनी ही दाल चाहिए, इस तरह से हमें दाल बनानी है। तो अब इसमें मैं पानी वगैरह कुछ नहीं डालने वाली हूँ।
ऐसे ही दाल को हम लो टू मीडियम गैस के ऊपर छः सात मिनट के लिए पका लेंगे। अगर आपको गाढ़ी नहीं चाहिए तो आप पानी आपके हिसाब से ऐड कर सकते हो, लेकिन ये गाढ़ी ही दाल खाने में बहुत मस्त लगती है। जैसे दाल मखनी नहीं रहती, बिल्कुल उस स्टाइल में हम ये खड़े मसूर की दाल बना रहे हैं। तो यहाँ पे ना मैंने अच्छे से छः सात minute low to medium gas के ऊपर दाल को पका लिया है। आप देख सकते हो छः सात मिनट के बाद हमारी ये दाल किस तरह से बन चुकी है। और दाल में स्वाद आने के लिए अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला, साथ में डाल देंगे बटर। इस दाल में बटर अच्छे से डाल दीजिएगा, बटर का स्वाद दाल में बहुत अच्छा आता है और दाल का स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। और साथ में डाला है थोड़ा सा धनिया पत्ता। तो ये सब चीज़ें अच्छे से दाल के साथ मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करते हुए बस दाल को अभी हम एक आधा मिनट पका लेते हैं। और यहाँ पे ना ये दाल हमारी खाने के लिए तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हो कितनी मस्त बनकर तैयार हुई है। कलर टेक्सचर कितना आया है, बिल्कुल होटल जैसी लग रही है और होटल से भी अच्छा इसको खाने में टेस्ट आने वाला है। तो ये दाल आप नान, पराठा या रोटी या अपना वाइट राइस उसके साथ खा सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। लेकिन एक बार आप ये दाल की रेसिपी ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा। आज हम बनाने वाले हैं टेस्टी चटपटी खड़ी मसूर दाल। बनाने का तरीका बहुत सिंपल दिखाया है और खाने में ये दाल बहुत मस्त लगती है। एक बार आपने इस तरीके से दाल बनाई ना, बार बार आप दाल बनाने का यही तरीका आजमाओगे, इतनी मस्त बनती है। अगर आपको सुबह के टिफ़िन में भी जल्दी में कोई सब्जी बनानी है तो आप ये सब्जी ट्राई कर सकते हो, बहुत मस्त बनती है। चावल के साथ, रोटी के साथ, दोनों के साथ भी आप ये डिब्बे में दे सकते हो। चले फ्रेंड, फिर आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे ना मैंने आधी कटोरी खड़ी मसूर दाल ली है। अब मसूर को ना अच्छे से दो चार पानी से धो लेंगे, अच्छे से रगड़ के धोना है। मसूर के ऊपर अगर कोई कलर वलर लगा हो ना, सब निकल जाता है। पॉलिश की हुई मार्केट की दाल रहती है। तो यहाँ पे मैंने मसूर धो लिए हैं। तो आप क्या करेंगे, हम गैस के ऊपर कुकर रखेंगे और कुकर में ये दाल बनाने वाले हैं। तो कुकर में सबसे पहले डाल देते हैं ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो ऑयल यहाँ पे गर्म हो चुका है। तो ऑयल में सबसे पहले डालेंगे एक तेज पत्र, साथ में दालचीनी के छोटे छोटे दो पीसेस, एक हरी विला, दो हरी इलायची, एक ब्लैक वाली इलायची मतलब बड़ी वाली इलायची, और साथ ही में एक चम्मच जीरा।
खड़े मसाले फूलने के बाद दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसको छोटे छोटे पीसेस में कट किया है, प्याज डालेंगे और दो हरी मिर्च कट करके डालेंगे। प्याज को अच्छे से अब दो तीन मिनट भूनेंगे। प्याज हल्का भूनने के बाद इसमें अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे। यहाँ पे पाँच छः लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा मैंने उकली में दरदरा सा पीस कर लिया था। प्याज के साथ अदरक लहसुन की पेस्ट भी दो मिनट फ्राई करेंगे। यहाँ पे प्याज अदरक लहसुन की पेस्ट फ्राई हो गई है तो दो टोमेटो इसमें ऐड करेंगे। टोमेटो को भी मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया था। यहाँ पे टोमेटो को भी अच्छे से दो तीन मिनट भून लेते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने अच्छे से दो तीन मिनट टोमेटो को भून लिया है। आप देख सकते हो किस तरह से हमारे प्याज टोमेटो भून चुके हैं। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, पाउडर मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, चुटकी भर हल्दी पाउडर, साथ ही में इसमें हम डालेंगे डेढ़ चम्मच धना पाउडर। यहाँ पे ना लाल मिर्ची पाउडर आप तीखा कितना खाते हो उसके हिसाब से इस्तेमाल कर लीजिएगा। आधा चम्मच चाट मसाला। अब ये सब मसाले हम एक बार चला लेते हैं। बस तीस सेकंड हम इसको पका लेंगे पेस्ट के साथ। बस हल्के हमने यहाँ पे मसाले मिक्स कर लिए हैं। अब जो हमने मसूर धो के रखा था ना, वो वाला मसूर इसमें ऐड कर लेंगे। और साथ ही में ना अब मसूर को भी हम सब मसालों के साथ एक बार चला लेते हैं। फिर इसमें क्या करेंगे, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। सब मसाले तो डाल दिए लेकिन नमक डाला नहीं था। नमक नहीं डालेंगे तो टेस्ट ही नहीं आएगी सब्जी में। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है। अब नमक डालने के बाद ना इसमें हम डालेंगे पानी। आपको ना दाल कितनी बनानी है उसके हिसाब से आप यहाँ पानी ऐड कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे चार लोगों के हिसाब से दाल बना रही हूँ तो उसके हिसाब से दाल ली है और पानी भी उसी के हिसाब से इसमें डाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी दाल के लिए करीबन पाँच कटोरी पानी डाल दिया है। तो पानी डालने के बाद आप कुकर का ढक्कन लगा के कुकर की चार सीटियाँ निकालेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुकर की चार सीटियाँ निकाल ली थी। फिर गैस को पाँच मिनट बंद करके रखा था। फिर मैंने कुकर की भाप जाने दी और फिर मैंने कुकर का ढक्कन खोला। कुकर का ढक्कन खोलने के बाद आप देख सकते हो किस तरह से यहाँ पे हमारे मसूर दाल बन चुकी है। अच्छे से यहाँ पे हमारे मसूर पक चुके हैं। तो आप क्या करना है, हमें गैस शुरू करना है और गैस शुरू करके एक बार अच्छे से हमें मसूर चला लेने हैं, मतलब मिक्स कर लेने हैं। और जो तेज पत्ता था ना वो मैंने निकाल दिया है। तो आप देखिए प्याज टमाटर पूरी तरह से गल चुके हैं। अब हल्के हाथ से हमें मसूर को मिक्स कर लेना है। देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे मसूर दाल तैयार हो चुकी है। अब इसमें ना हमें पानी ऐड करना है। आपको दा आपको दाल कैसी बनानी है, गाढ़ी पतली और कितनी, उसके हिसाब से आप यहाँ पानी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे ना मैं बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं, बहुत ज़्यादा पतली नहीं, इस मीडियम दाल बना रही हूँ। तो यहाँ पे पानी ऐड करने के बाद एक बार दाल मिक्स कर ली। फिर हमने ना गैस कम करके दो तीन मिनट दाल उबलने के लिए रख दी थी। दो मिनट के बाद आपकी दाल इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगी। जो ऑयल डाला है ना अपने आप रिलीज़ होना शुरू हो जाएगा कम गैस के ऊपर। तो यहाँ पे ना अभी तो खाने के लिए दाल तैयार हो चुकी है, लेकिन अब इसके ऊपर हम क्या करेंगे, एक अच्छे से घी का तड़का लगाएंगे। तड़के में भी कुछ ज़्यादा नहीं डालना है, बस हरी मिर्च का हमें तड़का लगाना है। तो यहाँ पे ना हमने क्या किया, दो चम्मच घी गरम करके ले लिया है। फिर घी में ना मैंने दो हरी मिर्च लंबे स्लाइस में कट करके रखी थी, वो डाली है। और हल्की घी में हरी मिर्च तड़कने के बाद घी का तड़का दाल में डाल दिया है। और एक बार हम तड़का अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको दाल में ना गरम मसाला भी डालना है तो इस स्टेज के ऊपर आधा चम्मच आप इसमें गरम मसाला ऐड कर सकते हो। तो मुझे गरम मसाला डालना नहीं था तो इसलिए मैंने यहाँ पे गरम मसाला नहीं डाला है। सिंपल थोड़े से मसालों में मैंने ये दाल तैयार की है, लेकिन खाने में बहुत ज़बरदस्त और टेस्टी बनी थी। ऊपर से मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ती ऐड किया है और आप देख सकते हो कितनी बढ़िया तरीके से यहाँ पे हमारी खड़ी मसूर की दाल तैयार हो चुकी है। ये दाल ना आप हमारे वाइट जो चावल रहते ना, वाइट चावल के साथ गर्मा गर्म खा लीजिएगा, बहुत मज़ा आएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। वैसे तो आप इसको रोटी के साथ भी खा सकते हो, लेकिन चावल के साथ तो इसका कोई जवाब ही नहीं। और लंच डिनर जब चाहो तब आप ये दाल बना सकते हो। आप देख सकते हो कितनी मस्त यहाँ पे ये दाल बन चुकी है।
आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कोल्हापुर का अख्खा मसूर। जैसे कोल्हापुर में मिसल पाव फेमस है, फिर मटन चिकन का तांबड़ा पांढरा रस्सा फेमस है, बिल्कुल उसी तरह से ये अख्खा मसूर भी बहुत फेमस है। ये अख्खा मसूर खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाने में बहुत ज़्यादा सिंपल है। और ये रेसिपी ढाबा स्टाइल में मैंने बनाई है। जब आप कभी कोल्हापुर जाओगे ना तो मिसल पाव पांढरे तांबड़े रस्से के साथ आप ये अख्खा मसूर भी ज़रूर ट्राई कीजिए।
कोल्हापुर में जैसे ये आखा मसूर खाने में मिलता है, बिल्कुल उसी तरह की मैं रेसिपी लेके आई हूँ। चले फ्रेंड, फिर आज की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो चले रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कटोरी मसूर रात भर भिगा कर लिया है। कोल्हापुर का आखा मसूर ना भिगा कर ही बनाया जाता है, क्योंकि भिगाया हुआ मसूर जल्दी बन जाता है।
तो चले फिर हम सब्जी बनाते हैं। तो गैस के ऊपर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है। ऑयल इस मसूर में ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे ना मैं ऑयल में सबसे पहले एक चम्मच जीरा डाल देती हूँ। जीरे को अच्छे से हमें फुला कर लेना है। साथ ही में ना जो मसूर बना रहे ना हम, जैसे एक कटोरी हमने मसूर लिया है उसके लिए ना करीबन दो ढाई कटोरे हमें इसमें प्याज लेना है। जैसे ढाई सौ ग्राम हमने मसूर लिया तो उसके लिए आधा किलो प्याज लेना है। तो इस खड़े मसूर की सब्जी में ना बहुत ज़्यादा प्याज डाला जाता है। तो ये मसूर की रेसिपी का यही सीक्रेट है कि इसमें जितना मसूर है उससे दो गुना ज़्यादा प्याज डाला जाता है। इस सब्जी में सबसे ज़्यादा प्याज का ही इस्तेमाल होता है। यहाँ पे ये हमारा जीरा फूल चुका है। तो अब इसमें मैंने दो तीन लौंग, एक बड़ी इलायची, दो हरी इलायची, साथ ही में दो तीन काली मिर्च और दो तेज पत्ते और दो हरी मिर्च डाल दी है। ये सब खड़े मसाले हमें हल्के फ्राई करके लेने हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं प्याज। प्याज को ना अच्छे से हमें 10-12 मिनट लो टू मीडियम गैस के ऊपर भूनना है। इस मसूर का टेस्ट सिर्फ प्याज पे ही रहता है। प्याज को आपको अच्छे से धीरे धीरे भून कर लेना है लो टू मीडियम गैस के ऊपर। जब तक प्याज अच्छे से ब्राउन कलर पे नहीं आ जाता तब तक आपको इसको भूनना है। तो यहाँ पे ना मैंने अच्छे से आठ दस मिनट प्याज को भूना है। तो अब इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन की पेस्ट। आप देख सकते हो हमारे प्याज का ना कलर पूरी तरह से चेंज हो चुका है। हल्के ब्राउन कलर के ऊपर हमारा प्याज यहाँ पे फ्राई हो चुका है। अब प्याज के साथ एक दो मिनट अदरक लहसुन की पेस्ट भी हम अच्छे से भून कर लेंगे। हमने कितना सारा प्याज लिया था, भूनने के बाद आप देख सकते हो कितना हमारा प्याज हो चुका है। अब इसमें ना हम डालेंगे पाउडर मसाले, आधा चम्मच से थोड़ी सी कम हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे मैंने तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर डाली है। साथ ही में इसमें मैंने डाला है एक चम्मच धना पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। आपके पास अगर कांदा लहसुन मसाला भी रखा हुआ है घर में तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर है नहीं तो ये जो मैंने मसाले डाले बस उतने ही डाले, बहुत मस्त मसूर बनेगा। साथ ही में जो हमने मसूर भिगा कर रख दिया था वो वाला मसूर इसमें डाल देते हैं और उसी के साथ स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और मसूर को अच्छे से एक दो मिनट हम सब चीज़ों के साथ चला कर ले लेते हैं। तो यहाँ पे भिगा मसूर को हमने भिगा कर लिया है, तो इसको पकने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। आपका बस बीस मिनट बीस मिनट के करीब करीब आपका मसूर तैयार हो जाएगा। अब देखिए मसूर को मैंने अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लिया है। अब इसमें क्या करेंगे, पानी ऐड करेंगे।
तो यहाँ पे आपको सब्जी कितनी बनानी है उसके हिसाब से पानी ऐड करिए, लेकिन जब हम akha masoor बनाते हैं ना तो वो थोड़ा गाढ़ा ही होता है, तो उसके हिसाब से हमने पानी डाला है। तो मसूर, हमारे मसूर को कितना पानी पकने को लगेगा उसके हिसाब से यहाँ पे मैंने भिगा भिगा हुआ एक कटोरी मसूर लिया है, तो उसके लिए मैंने पूरे चार कटोरी पानी डाला है। तो उसी कटोरी से मैंने चार कटोरी पानी डाला है। आप गैस को मीडियम रखना है और मीडियम गैस के ऊपर अच्छे से हमें मसूर को दस बारह मिनट पका कर ले लेना है। तो एक उबले आने देते हैं मसूर में। एक बार मसूर उबल गया तो उसके ऊपर ढक देंगे और ढक के हम इसको अच्छे से दस बारह मिनट पका कर ले लेते हैं। देख, देखिए यहाँ पे दो तीन मिनट में ही आपकी सब्जी उबलना शुरू हो जाएगी। तो आप क्या करेंगे, गैस को लो टू मीडियम रखेंगे और मसूर के ऊपर ढक के मसूर को दस बारह मिनट अच्छे से पका लेंगे। तो आप देखेंगे बारह मिनट के बाद आपका मसूर इस तरह से बन चुका होगा। तो आप एक बार अच्छे से नीचे से मसूर को चला लेते हैं। देखिए बहुत बढ़िया तरीके से हमारा यहाँ मसूर पक चुका है। तो मसूर को अब हम साइड के गैस के ऊपर रख देंगे, गैस पूरी तरह से कम करके। अब इसका ना जो मेन चीज़ है वो है तड़का। हमें इसके ऊपर प्याज का तड़का लगाना है। तो तड़का लगाने के लिए हम तड़का तैयार कर लेते हैं। तो ये मसूर मैं साइड के गैस के ऊपर रख देती हूँ। तो यहाँ पे ना मैंने तड़का लगाने से पहले थोड़ा हल्का मसूर मैश भी कर लिया था। तो एक साइड से हल्का मैश किया है मैंने, पूरी तरह से नहीं किया है। बस ऐसे मैश करने से ना हमारी सब्जी में जो गाढ़ापन है ना वो अच्छे से आ जाता है। देखिए वैसे मैश करे ना करे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि हमारा मसूर अच्छे से पक चुका है, लेकिन मैंने बस हल्का फ्राई किया था, फ्राई नहीं मैश किया था। तो अब मैंने पैन चढ़ा दिया है गैस के ऊपर और पैन में दो तीन चम्मच तेल डाला है, साथ ही में एक चम्मच घी डाला है। घी ऑप्शनल है, आपको डालना हो तो डालिए, नहीं तो कोई बात नहीं। यहाँ पे ना अब ऑयल में हम डालेंगे प्याज। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज कट करके लिया है। अब इस प्याज को हमें पूरी तरह से ब्राउन कलर पे लाना है। ब्राउन कलर पे हमें प्याज को तलना है। आपको और एक बात बताऊँ, जो ये सब्जी हम मसूर की बना रहे हैं तो इसमें ना ऑयल ज़रा ज़्यादा ही पड़ता है क्योंकि हम ढाबा स्टाइल बना बना रहे हैं और ये मसूर की सब्जी में ढाबे में ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही डाला जाता है, लेकिन इसकी टेस्ट देखेंगे ना आप बहुत मस्त आती है। अब प्याज में मैंने ना आधा चम्मच से थोड़ा सा कम हींग डाला है। तो प्याज को अच्छे से हम ब्राउन कलर पे फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए दो तीन मिनट में ही आपका प्याज ब्राउन कलर पे आना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे पूरी तरह से प्याज हमारा फ्राई हो चुका है। देखिए बहुत ही बढ़िया। अभी इसमें ना हम थोड़ी लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। तो यहाँ पे मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दी है। तो तड़का तैयार किया है हमने, वो झटपट से हमारे मसूर के ऊपर डाल देंगे और तड़के को मसूर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे ये हमारा कोल्हापुर स्पेशल अख्खा मसूर तैयार हो चुका है। खुशबू इतनी बढ़िया आ रही थी इस तड़के से तो और ज़्यादा इसकी खुशबू बढ़ गई। तो यहाँ पे ना तड़का डालने के बाद पूरी तरह से गैस कम करके फिर दो मिनट हमें मसूर रखना है गैस के ऊपर। तो दो मिनट के बाद देखेंगे हमारा मसूर किस तरह से तैयार हो चुका है। कितना मस्त और बढ़िया दिख रहा है, कलरफुल दिख रहा है। और ऊपर से मैंने थोड़ा सा हरा धनिया पत्ती डाली है। तो यहाँ पे ये कोल्हापुर स्टाइल हमारा गर्मा गर्म मसूर खाने के लिए तैयार हो चुका है। आपको इस मसूर की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। एक बार ये Kolhapuri akhkha masoor की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आने वाली है। ये कोल्हापुरी मसूर खाने में ना रोटी के साथ, चावल के साथ, जो भी आपके घर में रोटी बनती है उसके साथ बहुत ही मस्त और टेस्टी लगता है। मेरे कहने से आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए।
आज के हमारी रेसिपी है अख्खा मसूर। आप देख सकते हैं मैंने आखे मसूर की सब्जी बनाई है और बहुत ही खूबसूरत बन चुकी है। खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। टेक्सचर कलर कितना बढ़िया आया है। चले फिर रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ की एक कटोरी आका मसूर लिए है, तो उसको हम अच्छे से पानी में धो लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने अच्छी तरह से ये मसूर धो लिए हैं। इसकी सब्जी बनाने के प्रोसेस में चलते हैं।
गैस पे मैंने पातीला चढ़ा दिया है। पातीले में मैंने दो चार चम्मच ऑयल डाला है। आप कुकर में भी ये मसूर बना सकते हैं। अब ऑयल में डालेंगे आधा चम्मच राई। राई को अच्छे से फूलने देंगे। फिर डालेंगे आधा चम्मच जीरा। फिर डालेंगे दो चार हरी मिर्च, जिसको मैंने लंबे लंबे पीसेस में कट कर लिया है। और एक चम्मच अदरक, लहसुन और धनिया पत्ती का दरदरा पिसा हुआ पेस्ट। और यह लिए है मैंने मीडियम साइज़ के दो प्याज, जिसको मैंने लंबा लंबा कट कर लिया है। तो दो चार मिनट हमें प्याज को फ्राई कर लेना है। यहाँ पे प्याज फ्राई हो चुके हैं हमारे, तो उसमें मैंने डाला है टमाटर। यहाँ पे मैंने एक बड़ा टमाटर लिया है। अब प्याज टमाटर को अच्छी तरह से हमें दो चार मिनट फ्राई करके लेना है। यहाँ पे हमारे प्याज टमाटर अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो अब इसमें डालेंगे पाउडर मसाले, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर और कांदा लहसुन मसाला। तो इन सब चीज़ों को हम डाल देंगे और मसाले अच्छी तरह से एक दो मिनट हमें फ्राई करके लेने हैं। तो इसमें मैंने डाला है स्वाद अनुसार नमक। अब मसाले हम फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे मसाले अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें डालेंगे जो हमने मसूर धो के लिया है। तो मसूर को भी हम मसालों के साथ अच्छे से एक दो मिनट मिक्स कर लेंगे।
अभी इसमें डालेंगे हम पानी। आपको सब्जी कितनी बनानी है उसके हिसाब से आप पानी डालें, तो नहीं तो एक चम एक कटोरी हमने मसूर लिया है तो तीन कटोरी पानी डाल दीजिएगा। मसूर पकने के लिए इतना पानी लग जाता है। तो अब हम मीडियम गैस के ऊपर अच्छे से इसको पाँच छः मिनट उबलने उबलने देंगे। आप देख सकते हैं ये किस तरह से हमारी सब्जी उबल चुकी है और इसी तरह से मैंने इसको पाँच छः मिनट उबल के लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस थोड़ा मीडियम करेंगे और उसको ढक के दस बारह मिनट पकाएंगे। तो आप देखेंगे बारह मिनट के बाद ये किस तरह से बन चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को लो टू मीडियम रखेंगे और लो टू मीडियम के ऊपर सात आठ मिनट तक हम ये मसूर की सब्जी रख देंगे। अब देखेंगे सात आठ मिनट के बाद जितना पानी डाला था उससे आधा पानी हो चुका है और यहाँ पे हमारी मसूर की सब्जी तैयार हो चुकी है। कितनी खूबसूरत और बढ़िया ये मसूर की सब्जी बन चुकी है। ये देखिए यहाँ पे हमारी मसूर की गर्मा गर्म सब्जी खाने के लिए रेडी है और कितना कलर टेक्सचर बढ़िया आया है आप देख ही सकते हैं। और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब अगले वीडियो में मिलते हैं फ्रेंड, तब तक के लिए बाय बाय।